Hello everyone, I hope you're all doing great and staying absolutely safe. Well, Egypt में सिनाई पेनिनसुला पे एक जगह है जिसका नाम है शर्म अल शेख। काफी देर से बहुत ज्यादा न्यूज में बनी हुई है शर्म अल शेख। तो क्या है COP27 जो कि यहाँ पे हुई, क्या उसकी रेलेवेंस है, क्या वो एक सक्सेस रही या उसको हम फेलियर कह सकते हैं? इन सभी डायमेंशंस को मैं एक बहुत छोटे लेकिन बहुत इंपैक्टफुल session में कवर करने वाला हूं। So welcome everyone, that's me Akash Randev and I will make sure कि इस पूरे मुद्दे की तह तक हम लोग जाएं। Before I even start, I would like to tell you कि एक बहुत बड़ी समिट हुई थी जिसको हम लोग रियो की अर्थ समिट कहते हैं, ब्राजील में हुई थी 1992 में। रियो की अर्थ समिट से हमने देखा United Nation Framework Convention on Climate Change निकला, United Nation Convention to Combat Desertification निकला और कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी निकला। तो हमारी डिस्कशन के लिए हमें बस ये जानना है कि यूएनएफसीसीसी जो है वो रियो समिट से निकला था। Easy, very easy, perfect. Now the next thing which I would like to tell you guys is कि यूएनएफसीसी जो है एक बेसिकली इंटरनेशनल environment ट्रीटी है जो कि climate change को कॉम्बैट करने के लिए। climate change मतलब जैसे हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग हो गई, उसको बेसिकली एक टैकल करने के लिए, इतना आप आसान शब्दों में समझो तो ग्लोबल वार्मिंग को टैकल कैसे करोगे? ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करके। तो बात यही आती है कि भाई ग्रीन हाउस गैस एमिशन जो है, जो ग्लोबल वार्मिंग करती है, हमें उसको कम करना है। क्लियर? तो जैसे मैंने आपको बताया रियो की जो अर्थ समिट थी वहां पे 1992 में अडॉप्ट हुई और COP1 यानी कि conference ऑफ पार्टीज 1, जैसे अभी COP27 हुई है, वैसे COP1 कब हुई थी? 1995 में हुई थी बर्लिन यानी कि जर्मनी में। तो conference ऑफ पार्टी का मतलब क्या है? अलग-अलग कंट्रीज के जो नुमाइंदे हैं, जो उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो मिलेंगे और वो बात करेंगे कि कैसे हम लोग ग्लोबल वार्मिंग को टैकल कर सकते हैं। इतनी सी बात है। तो यहाँ पे there is no rocket science as such, बहुत आसान है ये सारा का सारा जो फंडा मैं आपको करवा रहा हूं, बस आप थोड़ा सा समझते रहें। उसके बाद बहुत सारी COPs from time to time होती गई। अभी रिसेंटली, अ, COP जैसे 25 बहुत ज्यादा न्यूज में थी, चिली में हुई थी ये 2019 में। अभी लास्ट COP 26 हुई थी ग्लासगो में, फाइन। COP 15 जो 2015 में हुई थी, दो, COP 21 पेरिस एग्रीमेंट यहाँ हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ये कुछ COPs हैं, ये कुछ conference ऑफ पार्टीज हैं जो कि क्लाइमेट समिट्स आप इनको कह सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो लास्ट हुई थी COP 26 ग्लासगो की, यानी कि यूके में हुई थी, इसकी भी बहुत ज्यादा चर्चा थी। But we always need to understand कि अभी वाली जो COP है उसके क्या मेजर आउटकम है, उसके ऊपर ये मेन video है। तो मैंने ये जो थोड़ा बहुत आपको बताया है सारा, ये बताना जरूरी था ताकि मैं आपको यहां तक ला पाऊं, नहीं तो अगर मैं सीधे COP से स्टार्ट करूंगा हो सकता है आपको समझ ना आए कुछ। तो what are the major outcome, what are the update from COP27? पहली बात तो COP27 कहां हुई?
इजिप्ट में शर्म अल शेख नाम की जगह है, वहां पे ये हुई। Now you got to understand one thing, कहा गया कि COP27 ends with announcement on historic loss and damage fund. तो क्यों ना यहीं से स्टार्ट किया जाए, because it was actually all over the news कि भाई ये जो लॉस एंड डैमेज फंड है ये बहुत ज्यादा एक खास चीज है जो पहले कभी नहीं हुआ, वो अब हो गया। तो हमें इस चीज के ऊपर पूरा जो फोकस है वो बनाकर चलना है कि आखिरकार ये क्या है। तो मैं इसी से स्टार्ट कर रहा हूं जानबूझ के, because I want you all to understand this thing. अब ध्यान दीजिए, what is this loss and damage funding. सबसे पहली बात यह है, मान लीजिए कोई वल्नरेबल कंट्री है जिसकी बात यहां पे की गई है, वहां पे क्लाइमेट इंड्यूस्ड डिजास्टर या फिर क्लाइमेट रिलेटेड डिजास्टर आ रही है। अब इसका मतलब क्या है, एक कंट्री है जहां पहले इतने फ्लड्स नहीं आते थे, वहां फ्लड्स आने लगे, फ्लड्स की वजह से घर बर्बाद हुए, बिजनेस बर्बाद हुए, लॉस हुआ, वो लॉस की भरपाई कौन करेगा? ये वाला फंड। किसी कंट्री में हरिकेन्स बहुत आ रहे हैं, सब climate change की वजह से ही तो होता है, तो कहीं ड्रॉट पड़ गया, कहीं फ्लड आ गया, तो ये सब चीजें जो भी क्लाइमेट रिलेटेड डिजास्टर है, तो डेवलपिंग कंट्रीज तो पिछले ऑलमोस्ट थ्री डेकेड से ही, मतलब आप ये मान के चलो 1992 से ही बात कर रहे थे कि भाई फाइनेंशियल असिस्टेंस बहुत जरूरी है जो भी लॉस एंड डैमेज होता है, कि we need money to rescue, rebuild the infrastructure which is devastated. लेकिन अगर एक तरफ ये सक्सेस है तो दूसरी तरफ हल्का सा फेलियर क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि फंड चाहिए, बट उस फंड को भरपाई कौन करेगा, उस फंड को भरेगा कौन? There is no agreement as to how to finance this particular fund. पैसा तो चाहिए, मनी कहां से आएगी, उसके ऊपर अभी चर्चा करनी है। एक चीज पे मैं बात करना चाहूंगा, बड़ी खास चीज है, ये ध्यान रखिएगा। जैसे पेरिस की जो समिट थी, जो सीओपी 21 थी, जो 2015 की, ये पेरिस वाली, तो यहां पे भी काफी सारी बातें हुई थी। यहाँ पे बात हुई थी कि गोल बनाते हैं to keep the global temperature rise well below two, two degree centigrade, और कोशिश करेंगे कि 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम रख पाए। हालांकि 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से कम रखना बहुत मुश्किल है राइज को, but still they all said कि वी कैन डू दैट। और ग्लासगो में भी इसके ऊपर ही बात की गई थी, ठीक है, कि हम लोग फोकस करेंगे 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड की ही लिमिट तक, उससे ज्यादा नहीं जाएंगे, ठीक है। But you got to understand this thing कि इस बार जो शर्म अल शेख में हमने ये समिट देखी, यहाँ पे इसके ऊपर हम लोग रिफर्म इतना नहीं कर पाए, बिकॉज ये माना जा रहा है कि ये बहुत ज्यादा इम्प्रैक्टिकल हो जाएगा, इतना कम हम लोग नहीं रख पाएंगे। So this is a very, not a very healthy thing, but this is what is true. Next जो बात है वो है कि countries repeated that will phase down the coal. Now you all know one thing.
आप सब लोग जानते हैं कि coal is a fossil fuel. अब जो फॉसिल फ्यूल है, ये बात COP26 ग्लासगो में भी हुई थी कि हम लोग कैसे इसको फेस डाउन करेंगे, लेकिन इस टेक्स्ट में लो एमिशन एनर्जी की बात की गई है। So what is low emission energy? जैसे गैस, नेचुरल गैस, तो गैस भी तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन कर रही है, तो मैं मानता हूं कि वो क्लीन है, कोल से कम करेगी, बट स्टिल ऐसा तो नहीं कि ग्रीन हाउस गैसेस नहीं लिख रही, निकल रही हैं जब आप नेचुरल गैस को बर्न करो। तो ये जो लो एमिशन एनर्जी की भी बात की गई है, यहाँ पे भी थोड़ा सा फ्लॉ है कि भाई यहाँ पे भी ग्रीन हाउस गैस एमिशन तो होनी ही है। Anyways, on top of it, global renewable alliance की बात की गई। फॉर द फर्स्ट टाइम ये बड़ी एक अच्छी चीज लगी कि it will bring together all the technologies required for energy transition. अब आपको कोल से सोलर की तरफ जाना है तो आपको सोलर पैनल्स चाहिए, विंड एनर्जी के लिए आपको बहुत सारी टर्बाइंस चाहिए, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो alliance basically aim to position renewable energy as a pillar of sustainable development economic growth. तो यहाँ पे फिर से वही बात है कि सोलर है, विंड है, बायोमास है, हम लोग इन चीजों पे ज्यादा फोकस करेंगे, जियोथर्मल वगैरह पे हम लोग थोड़ा ध्यान देंगे। एक बड़ी खास चीज है कि at Sharm el Sheikh COP27 a new 5-year work program has been launched to promote climate technology solution, especially कहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज, इकोनॉमिक जो इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं। यहाँ तक कि एक अवेयर बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकल के आई, तो आपको एग्जाम में आ सकता है AWARE was in lot of news, what is AWARE? So it is action on water adaptation and resilience. Basically initiative है to tell everyone about the importance of water as की, uh, you know climate change problem and potential solution. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। climate change की जब भी आप बात करते हैं तो यू गॉट टू अंडरस्टैंड कि वाटर की कितनी एक अहम भूमिका है, उसको भी कंजर्व करने की जरूरत है, तो उस सेंस में इसको देखा गया है। क्लियर है जी इतना? So again I would like to let you know that's me Akash Randev you can follow me on Unacademy. आप मुझे फॉलो कर सकते हैं ऐप के ऊपर। I bring a lot of free sessions as well. Unacademy Defence Mentors का ये एक टेलीग्राम चैनल है जिसको आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। And do subscribe to our channel, like और शेयर इस video को कर दें अगर आपको यूजफुल लगी है तो, and make sure you comment and let me know कि यहां पे इंडिया जो है वहां पे विंड एनर्जी में कौन सी स्टेट है जो लीड करती है। I hope you got the question. India में विंड एनर्जी में कौन सी स्टेट लीड करती है? That's a simple question for you guys. Think about it, do let me know top 3 states in the comment section. Thank you so much. Have a great day. जय हिंद, जय भारत।